Hello students, how are you? Students, my name is Naiti Garvin, we are studying your chapter number 12, that is reproduction in plants. So students, in previous lecture, we have studied about budding. What is budding? Yes, budding is seen in the organisms like a yeast. Yeast, like organism, which you can see, is a small body, a second body, and it's different, separate, new individual, which we call budding. तो इस लेक्टर में हम पढ़ेंगे, a fragmentation. फ्रेग्मेंटेशन किसे बोलते हैं? तो चलो देखते हैं, यहां पर लिखाए, You might have seen a slimy green patch in a pond or in other stagnant water bodies. You might have seen a slimy green patch. आपने सायद slimy green patches, अभी या निक्या, slimy यानि कि sleeper, या फिर chip-chip या फिर पतले से. ओके आपने कहीं water bodies, water body यानि कि पानी जहाँ पर भरा हुआ है, वहाँ कहीं पर ऐसे आपने देखा है green patches उसके उपर, तो हाँ सर सभी ने देखा हुआ है, ओके दूसरी कहाँ पर दिखा है, और in the other stagnant water bodies, other stagnant water bodies, अब stagnant water bodies यानि कि आपके घर में से जो सीवेज निकल रहा है, सायद आप बोलते हैं, उसे गटर, वहाँ से जो पानी जा रहा है, उसे stagnant water bodies बोलते हैं, या फिर जहाँ से आपको गंदी समेल आ रही है, ऐसी कोई water की stream, जो नेचरल ही नहीं है, हमने हिंदी में हम क्या बोलते हैं उसे, ये सही है, उसे कोई सेवार या ऐसी कोई चीज हम अलग-अलग तरीके से बोलते हैं, तो आपने हम सभी ने देखा हुआ है, तो वह क्या है, कि वह fragmentation को कुछ काम का है, हमने इसके पहले budding देखा था, तो इसका example देखा था, तो फ्रेग पैचिस देट ये सीन इन दे वाटर बोड़िस, तो ये जो आपको ग्रीन कलर का ओपर दिख रहा है, आप कई बार नदी में नहाने गए हो, या कभी कुवे के अंदर नहाने गए हो, तो आप जैसे ही पहल रखते हो, आप फिसल जाते हो, इतना चिप-चिपा होता है, स्ला इस जो ग्रीन कलर का ओगलिशम जो अरなん BROWN, इस घुलिं कलर का ओगलिशμ है, आप खुथ मजाई है, ये जो रही जो ओगलिशा है, वो अन देट नहाने अपे हों और आपको जिलम ज्यक्वे कर का ओगलिश जो और मर्मीश माँ पच्प और अअ व The Link is fresh Man Mom video. Joday, जो दो ये have enough nutrition or when the yeast have enough food they will grow and multiply every hour तो यहां पर भी सेम ऐसा है ओके वो बड़िंग से हो रहे थे and the if algae have enough nutrition enough food for their growth तो they will grow and multiply rapidly by a fragmentation ओके यह जो हमारी yeast थी वो बड़िंग से हो रहे थी एक में से दूसरा दूसरे में से तीसरा वो ऐसे connected थे and यह क्या है yes algae will grow and multiply by the fragmentation ओके जो algae का जो growing है उस process को बोलते है fragmentation of fragmentation क्या होते वो देखते है बड़िंग हमने देख लिया कि एक है उस में से दूसरे निकलना तीसरा चोथा पांटमा चटा ऐसे बहुत बड़ा सा एक जाल जैसा बन जाना नैट जैसा बन जाना ओके एक था उसमें से दूसरा दूसरे में से तीसरा दो में से चार चार में से छे सब connected connected थे यह याद रखना in a budding they are connected with each other a fragmentation में क्या है वो देखेंगे आगे पर यह याद रखना है कि येस्ट जो है वो बड़िंग से एन एलगा है जो ग्रीन पैचिस आपको वोटर के ऊपर दिख रहे हैं ते विल ग्रोव और मल्टीप्लाइब इन फूड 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 फूर देर ग्रोथ ओके देविल मल्टीप्लाइब बाइद फ्रेग्मेंटेशन ओके देखते हैं एन दो से ज्यादा फ्रेग्मेंटेशन में क्या होती है येस्ट अपरेट हो जाती हे ब्रेक हो जाते हैं ब्रे dieser ऑट हो जाती है fits 5 में उसमें से दे索़ तीन अ तो आपको दिख रहा है अलग अलग तीन फ्रेगमेंट एक में से तीन इलगा बन घए तीन आुप विस्वह हुआ है उसमें जो फर्सट और फ्र मेंटेशन उसे दूसरा भना जर्वमेंटेशन में से दूसरा बना शेकेंड ये when में से didn भी दूसरा तो ये क्या हो रहे यह भी से मल्टिप्लाई हो रहे but they are not connected with each other the alga is separated from each other यह दोनों separated है जो हमारा budding के थुरू yeast थे they are connected with each other and the alga's are they are separated from each other वो एक दुसरे से अलग अलग है और वो अलग हो जाते है तो इन दोनों का difference है and those fragments or pieces grow into a new individuals okay the fragments okay एक में से जो पेरेंट जो हमारा alga था पेरेंट alga में से जो फ्रेग्मेंटेशन आए okay they will grow वो क्या हो जाएंगे yes they will grow and act as a new individual और वो new individuals बन जाएंगे okay वो grow होंगे और नए individuals बन जाएंगे पहले एक alga थी उसमें से दो तीन बने अब तीन बने वो खुद एक नए इंडिविजिल बने उसमें से और दो तीन बनेंगे उसमें से दो तीन दो तीन तो ये चलता ही रहेगा इस process will continue if they have enough nutrition or enough food okay so this process continues and they cover a large area in a short period of time okay this process of separation this process of fragmentation will continue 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 and they will cover the large area of a water body they will cover the large area of a pond in a short time देख यहाँ पर आपको एक pond दिखाया हुआ उसमें आपको ये green color का दीकरा है तो पहले सपोज इतना सा ही होगा, छोटी सी, छोटा सा एलगा, छोटी सी एलगाई होगी, ओके, फिर एक एलगाई continue, they will multiply and multiply and multiply and multiply and multiply and they will cover the large area of the pond and at a once, at a one time, they will cover the entire the water body, पूरी जो water body होगी ना पूरा का पूरा कवर कर ले, या आपने बहुत सारे pond इसे देखे होगे, आपके घर के आसपास, अगर आप ट्रावेलिंग कर ले हो तो वहाँ पर, कि पूरा जो pond है वो एकदम green लगेगा, और specially अपने ऐसे pond देखे होगे, ऐसी water bodies देखे होगी, कि जो human made, main made है, main made कैसे कि उसके अंदर जो पानी जा रहा है, वो आपके घर के अंदर से waste जा रहा है, या फ nutrition मिल जाएगा, हमारा जो waste है, वो उनके लिए nutrition है, हम जो खाना खाके waste कर देता है, जो हमारे sink में से बाहर चला जाता है, sewage में, तो यह जो sewage में गया, तो हमारा waste उनके लिए nutrition है, और वो पूरा बहुत बड़ा large area cover कर लेगे, थोड़े से ही time में, clear, तो difference आपको पता होना चाहिए के fragmentation और budding दोनों में क्या है, budding yeast में होता है और fragmentation algae में होता है, budding के अंदर chain होती है, they are connected with each other and in a fragmentation in a algae, they are separated with each other, multiply दोनों ही होते है, दोनों rapidly growth करते हैं, अगर in a food मिल जाए तो, पर दोनों में थोड़ा सा difference है, यह हमें पता होना चाहिए, clear, चलो, तो पहले हमने स segmentation इतना ही रखते, आगे के lecture में हम देखेंगे हमारा next topic तब तब के लिए, thank you